आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें हमें बोला है एक रेलगाड़ी को चलने में ईंधन का खर्च उसकी किलोमीटर प्रति घंटा की इकाइयों में नापी गई गति के वर्ग के अन-, अनुक्रमानुपाती या समानुपाती समान होता है तथा 16 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग पर 48 रुपये प्रति घंटा है। यदि स्थित, स्थित व्यय अपने पास दे रखा है 300 प्रति घंटा, तो आर्थिक दृष्टि से सबसे अच्छा वेग क्या होगा? तो सबसे पहले तो जो सवाल में दे रखा है वो मान लेता हूँ रेलगाड़ी को चलने में ईंधन का खर्च, ठीक है। तो देखो खर्च जो है उसको मैं मान लेता हूँ सी के बराबर, ठीक है, इसको सी से व्यक्त कर देता हूँ। उसके बाद क्योंकि सी कोस्ट होता है, ठीक है, उसके बाद जो चाल है रेलगाड़ी की तो उसको मैं बोल देता हूँ, देखो चाल उसको व्यक्त कर देता हूँ वी, इसकी इकाई होती है किलोमीटर प्रति घंटा में, ठीक है, और सी अपने पास रुपए में होता है, कोस्ट होती है, ठीक है। इसके बाद बोला है जो खर्च है वो गति के वर्ग के अनुक्रमानुपाती है, मतलब सी जो है इसके समानुपाती है किसके, वी के वर्ग के, ठीक है। और जब भी समानुपाती चिन्ह हटाते हैं तो एक स्थिरांक आ जाते हैं, तो सी बराबर के वी की घात दो आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे मेरे पास ये पूरा समीकरण बन गया, यहाँ पे के का मान अज्ञात है तो ज्ञात करने के लिए अपने पास प्रतिबंध दे रखा है कि 16 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग पर तो v बराबर अपने पास 16 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है, 48 प्रति घंटा रुपए ये दे रखे हैं, तो c का मान 48 रुपए दे रखा है, ठीक है। इससे मेरे पास जो है k का मान आ जाएगा, तो इधर देखो 48 बराबर k गुणा 16 कितना है, 16 की घात 2, तो ये मेरे पास आ जाएगा k का मान। इसको दूसरी तरफ भेजेंगे तो 48 और नीचे अपने पास आएगा 16 गुना 16, तो ये कटेगा, ऊपर 3 बार कट गया और k का मान ऊपर से कितना आ गया तीन बटा सोलह। मतलब मेरे पास समीकरण क्या बन गया, समीकरण मेरे पास बन गया c बराबर v की घात दो और तीन बटा सोलह से ये गुणा हो जाएगा, c बराबर तीन वी की घात दो बटा सोलह ये आ गया। अब देखो समीकरण में आगे मेरे को क्या दे रखा है कि यदि स्थित व्यय तीन सौ रुपये प्रति घंटा है तो आर्थिक दृष्टि से सबसे अच्छा वेग क्या होगा। मतलब सी का मान मेरे को दे रखा है कितना, तीन सौ रुपये, ठीक है, तीन सौ रुपये दे रखा है और वी का मान मेरे को ज्ञात करना है। तो देखो इसमें समीकरण में सी का मान रखते हैं तो ये बराबर आएगा तीन सौ बराबर में तीन वी की घात दो बटा में सोलह, वी का मान यहाँ से आ जाएगा। पक्षांतर कर देते हैं तो वी की घात दो बराबर तीन सौ, ये जो भाग में है ये तो गुणा में चला जाएगा और जो गुणा में है वो भाग में चला जाएगा। तो यहाँ से देखो तीन सौ से ये तीन से तीन सौ कटेगा सौ बार, सौ को जब सोलह से गुणा कर देते हैं तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा सोलह सौ, ठीक है। और जब इसका वर्गमूल ले लेते हैं तो v बराबर आ जाएगा, देखो सोलह सौ का वर्गमूल कितना होता है चार सौ के बराबर, ठीक है।
सॉरी चालीस के बराबर, देखो सोलह का वर्गमूल तो चार हो गया और दो ज़ीरो की एक ज़ीरो हो जाएगी चालीस, और इकाई क्या आएगी? किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है? तो वेग मेरे पास आ गया चार, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा मतलब सबसे आ, सबसे सही चाल ये होगी जहाँ पे आ, ये जो मूल्य दे रखा है ये न्यूनतम हो जाए तो v बराबर चालीस किलोमीटर प्रति घंटा ये अपना उत्तर आ जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।